जब जब सामाजिक सुधार हुए तब किसे आना पड़ा? महात्मा फुले को आना पड़ा। सबसे पहले सावित्रीबाई फुले को स्कूल शुरू करनी पड़ी किसके लिए? महिलाओं के लिए, क्योंकि महिलाओं को हजारों साल से शिक्षा से वंचित रखा गया, उन्हें केवल गुलामी में रखा गया। राजा राममोहन राय को क्यों आना पड़ा? कि सती प्रथा के खिलाफ आवाज उठानी पड़ी।
तो एक एक तरीके से अगर, अगर से आप सरकार सरकारी यंत्रणा का आप सरकारी खर्चे पर सरकारी प्रोग्राम कोई करते हैं तो एक भारत के डेमोक्रेटिक कंट्री में जब आप एक पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को आप मानते हैं।
पर जो बात आपने कही कि डर की भावना निर्माण होना, ये अतिशय महत्वपूर्ण बात है कि क्या सही में बाकी समाज जो है, जो बहुसंख्यक समाज है, उसको छोड़कर बाकी समाज भी इस देश में रह रहा है।
जिस तरीके से आज देश की परिस्थिति को देखते हैं तो देश संवैधानिक तंत्र से चलेगा या फिर धर्मतंत्र से चलेगा, क्या कहेगा?
धन्यवाद हितेश। आज का जो विषय हमारा जो है ये बहुत ही एक सोच विचार करने वाला विषय है और इस बारे में सबको मंथन करना है, देश के सभी लोगों को, ना केवल हिंदू या बौद्ध या जैन, सिख, ईसाई, सभी जो देश में रहते हैं, अलग-अलग मान्यताओं के साथ में रहते हैं, विविधता के साथ में रहते हैं, उन सबको ये विचार करना है कि एक आइडिया ऑफ इंडिया जो संविधान सभा ने दी थी भारत को, उस आइडिया ऑफ इंडिया में कहीं पे स्टेट का कोई धर्म नहीं था। स्टेट किसी धर्म से नहीं चलेगा या किसी धर्म को प्रमोट नहीं करेगा, ये भी था आइडिया ऑफ इंडिया में। तो ये पूरा idea of India constitution of India में है। तो इस आइडिया ऑफ इंडिया को किसी तरह से एक तरीके से पूरी तरह से डीमोरलाइज करने की कोशिश या पूरी तरह से उसे समाप्त करने की कोशिश जो है वो आज के दिन हमें लगता है कि हो रही है, हुई है। और एक पॉलिटिकल एजेंडा था बीजेपी का, उस पॉलिटिकल एजेंडे को मोदी जी ने आज जो है वो पूरा किया और उनको मानने वाले जो लोग हैं वो बेशक खुश हुए होंगे, लेकिन तमाम देश में ऐसे अनेक मान्यताएं हैं, ऐसे अनेक धर्म हैं, ऐसे अनेक परंपराएं हैं, कई ट्रेडिशंस हैं, तो उनके लिए तो ये दिन अच्छा नहीं है, क्योंकि त्योहारों की एक नई परिभाषा आज डिफाइन हुई है, एक संकीर्ण तरीके से डिफाइन हुई है। आप देखिए कि इस देश में जब जब सामाजिक सुधार हुए तब किसे आना पड़ा? महात्मा फुले को आना पड़ा। सबसे पहले सावित्रीबाई फुले को स्कूल शुरू करनी पड़ी किसके लिए? महिलाओं के लिए, क्योंकि महिलाओं को हजारों साल से शिक्षा से वंचित रखा गया, उन्हें केवल गुलामी में रखा गया। राजा राममोहन राय को क्यों आना पड़ा? कि सती प्रथा के खिलाफ आवाज उठानी पड़ी। डॉक्टर आम्बेडकर को क्या करना पड़ा? कि हिंदू कोड बिल के माध्यम से महिलाओं को तमाम वो अधिकार देने पड़े जो उनमें नहीं थे। तो इस देश का निर्माण किसने किया है? इस देश का निर्माण हमारे राष्ट्र नायकों ने किया है, हमारे जो राष्ट्र निर्माता हैं उन्होंने किया है, चाहे वो महात्मा फुले हो, सावित्रीबाई फुले हो, या महात्मा गांधी हो, या जो तमाम राम मोहन राय जैसे विचारक हो, सुधारक हो, दयानंद सरस्वती जैसे लोग हो, उन्होंने इस देश का निर्माण किया है। तो विचारक या समाज सुधारक, इनसे देश बनता है। धर्म ये निजी चीज़ है, निजी मामला है। हर संविधान भी कहता है कि धर्म निजी मामला है, मेरे घर में मैं उसे पालन करूँगा। इसका प्रदर्शन ज़ाहिर रूप से इतना नहीं करना चाहिए। और हम लोग दुनिया के कई देश ऐसे देखते हैं जो प्रगतिशील देश हैं, उनमें विविधताओं को हमेशा सम्मान दिया गया है। उन्होंने अपने धर्म को कभी थोपा नहीं है और ना ही कभी इस तरह की कोशिश की है कि लोगों को असुरक्षित भावना महसूस की जा सके। लेकिन आज का जो दिन था, मेरे ख्याल से एक असुरक्षिता की भावना महसूस करने की कोशिश इस दिन हुई है। एक ही बात मुझे अच्छी लगी कि जो रामलला की जो मूर्ति है काफ़ी अच्छी बनी है, काफ़ी उसका एक जो फेस है वो फेस काफ़ी अच्छा है। एक ही अच्छी बात मुझे नज़र आई, अदरवाइज़ बाकी जो कुछ था वो संविधान सम्मत नहीं है।
संविधान का फ्रेमवर्क है कि भारत का संविधान जो है वो धर्मनिरपेक्ष है, तो इस देश में जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी का इतिहास रहा है, दंगों का उनका इतिहास रहा है, तो वो क्या भारत की धर्मनिरपेक्षता, एकता तथा अखंडता को कहीं ना कहीं इससे ठेस पहुंच सकती है?
कि आज ही के दिन हमने पूरे विश्व को ये बताया कि हम एक सेकुलर कंट्री है और हम किसी भी तरीके से हम देश के हर नागरिक के हक और अधिकार का हम गहन और अध्ययन एक यानी गहराई से उनके मौलिक अधिकारों से लेकर तो उनके आस्था के विषयों से लेकर तो उनके फंडामेंटल राइट्स को लेकर इन सब चीज़ों का हम आज से वहन करेंगे। ये हमने शपथ भी आज के दिन हमारे संविधान सभा ने पूरी दुनिया को बताया कि संविधान जो भारत का बना ये एक तरीके से धर्म निरपेक्ष संविधान जिसने यानी पूरी दुनिया को ये भी बताया कि ये विस्तृत संविधान है और एक ये लिखित रूप में पूरी दुनिया के सामने एक सत्यप्रत है। जिस तरीके से हमने पूरी दुनिया के संविधानों का अध्ययन भी हम करते हैं, जैसा साथ ही साथ समांतर, तो हम देखते हैं कि भारत का संविधान ये भारत के नागरिकों को एक डिफेंसिव, एक सुरक्षा और जिस तरीके से एक ढाल के रूप में वो उसको आप देख सकते हैं। मैं थोड़ा सा और एक यूपीए यूपीए गवर्नमेंट के वक्त भी हमने मंदिरों का उद्घाटन देखा, पर हमने देखा कि उन मंदिरों में अपोजिशन के लोग भी आते हैं। जैसा अक्षरधाम टेम्पल का हमने देखा कि उसमें मनमोहन सिंह जब उनका उद्घाटन कर रहे थे तो जब एपीजे अब्दुल कलाम साहब राष्ट्रपति थे तो उस वो, वो भी उसी में थे और साथ ही साथ एल के यानी लाल कृष्ण आडवाणी भी उस टेम्पल के इनॉग्रेशन में आपको दिखेंगे। तो एक एक तरीके से अगर, अगर से आप सरकार सरकारी यंत्रणा का आप सरकारी खर्चे पर सरकारी प्रोग्राम कोई करते हैं तो एक भारत के डेमोक्रेटिक कंट्री में जब आप एक पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को आप मानते हैं और आप एक इलेक्टेड गवर्नमेंट है तो आपने अपने अपोजिशन को उसमें कितना स्थान दिया है, आपने उसमें किस तरीके से यानी एक जिस तरीके से ये पूरा भारत का हम ढांचा देखते हैं तो भारत विभिन्न जाति, विभिन्न धर्मों में और विभिन्न संप्रदायों में, विभिन्न संस्कृति में या विभिन्न भाषाओं में एक गुलदिस, गुलदस्ता है हमारा देश। इसमें हम किसी भी तरीके से एक विचार को, हम किसी भी तरीके से इसको थोप नहीं सकते हैं। इसी भारत की हम रचना, अभी जैसा हम 26 जनवरी का हम फेस्टिवल मनाने वाले हैं, तो ये जो फेस्टिवल है ये पूरा दुनिया मानती है। पर आज आपका जो आपने जो प्रोग्राम आप पूरी दुनिया को दिखाना चाहते हैं, ये दुनिया के तरफ से आपके किस तरीके से दुनिया आपको देखती है, दुनिया आपको 26 जनवरी के वक्त देखती है, दुनिया आपको संविधान दिन के वक्त देखती है, दुनिया आपको एक पर्टिकुलर किसी भी संस्कृति से जुड़े हुए संबंध में दुनिया आपको नहीं देखती है। दुनिया आपका लोहा, आप जब सारे धर्मों का, आपके भारत के सारे नागरिकों का आप सम्मान करते हैं, तब आपको दुनिया सैल्यूट करती है।
जिस तरीके से सर आज देश में माहौल बना हुआ है और इस देश के माहौल में कई ऐसे अल्पसंख्यक समुदाय के जो लोग हैं जिनको इन सभी बातों से कहीं ना कहीं डर लगने लगा है, तो ये जो माइनॉरिटीज़ की जो संकल्पना संविधान में है कि बहुसंख्यकों के साथ में इनका भी संरक्षण होना चाहिए, तो वो लोग डरे हुए हैं। क्या लगता है कि आने वाले समय में क्या चित्र इसका हो सकता है?
<clears throat> बात डर की है तो ये डर आज का नहीं है, ये प्र, प्रक्रिया बहुत दिनों से चल रही है कि एक बहुसंख्यक समाज और फिर अल्पसंख्यक समाज, तो हमेशा होता है कि जो बहुसंख्यक समाज होता है वो अल्पसंख्यक समाज को अपने विचार थोपने के लिए मजबूर करने की हमेशा से कोशिश होती रही है। केवल यही नहीं, बाकी भी मुल्कों में आप जाएंगे तो इस तरह की बात आपको देखने को मिलेगी। बात रहा कि सुरक्षा का, तो हमारा संविधान सबको सुरक्षा प्रदान करता है, क्योंकि वो धर्म की स्वतंत्रता देता है, वो उपासना की स्वतंत्रता देता है कि आप चाहे जिस भी धर्म की उपासना करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। जैसे कि हम देखते हैं कि बहुत सारे कन्वर्शन भी होते हैं, कुछ घर वापसी के नाम पे होते हैं कि भाई कुछ मुस्लिम समुदाय हिंदू धर्म में परिवर्तित हो गए, या कुछ हिंदू समाज के लोग क्रिश्चियन हो गए, या क्रिश्चियन समाज के लोग फिर से हिंदू हो गए, या फिर कुछ लोग बौद्ध समाज में आए। तो ये प्रक्रिया चलती रहती है। तो इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं कि ये हमारा वैयक्तिक जो इंडिविजुअल मामला है, इसको हम समाज के साथ नहीं जोड़ते हैं।
मामला है।
मैं आज अगर हिंदू हूँ तो कल मैं मुस्लिम बनना चाहता हूँ अगर, तो मैं बन सकता हूँ, क्योंकि ये मेरी इंडिविजुअल राय है और ये संविधान ने मुझे ये अधिकार प्रदत्त किया है। किसी भी धर्म को लेकर हम आपकी उपासना और कन्वर्शन सारा कर सकते हैं इंडिविजुअल तौर पर। पर जो बात आपने कही कि डर की भावना निर्माण होना, ये अतिशय महत्वपूर्ण बात है कि क्या सही में बाकी समाज जो है, जो बहुसंख्यक समाज है, उसको छोड़कर बाकी समाज भी इस देश में रह रहा है, तो क्या डर की भावना निर्माण हो रही है?
तो हो सकता है कि इसमें डर की भावना निर्माण हो सकती है, असुरक्षता की भावना निर्माण हो सकती है कि इसी तरह से आज के दिन जो हो रहा है, इसको मैं कोई धार्मिक अनुष्ठान नहीं मानता। आज जो हम देश में देख रहे हैं या मीडिया पर देख रहे हैं, ये कोई धार्मिक अनुष्ठान है ऐसे या किसी धर्म से जुड़ा हुआ है, ऐसा मुझे नहीं लगता। ये टोटल एक इवेंट है। एक पॉलिटिकल पार्टी द्वारा कुछ लोगों को वोटों में कन्वर्ट करने के लिए या वोटों में परिवर्तित करने के लिए आने वाले चुनाव में किसी एक धर्म का, किसी एक आदर्श पुरुष का सहारा लेकर इस तरह का ये इवेंट है और ये ज़बरदस्ती से थोपा गया है, क्योंकि जिस धर्म की हम बात कर रहे हैं उसकी माइथोलॉजी को देखते हैं तो आज का दिन किसी भी माइथोलॉजी का दिन नहीं है। चाहे तारीख लो या फिर आप तिथि के अनुसार जाओ, तो आज का दिन ऐसा कोई धार्मिक अनुष्ठान वाला दिन नहीं है। तो आ, ये जो इवेंट है पूरा, आप देखेंगे कि जिस शहर में हम आज रह रहे हैं वहाँ के चौकों में आप जो कटआउट्स देखेंगे या बैनर्स देखेंगे या फिर स्टेज देखेंगे, वो एक ही प्रकार से डिज़ाइन किए हुए हैं, यानी किसी एक जगह से डिज़ाइन करके आए हैं। झंडे आप देखेंगे एक ही रंग, एक ही तरह की तस्वीर, एक ही तरह का आकार। तो ये सीधा समझ में आता है कि ये इवेंट कहीं तो भी डिज़ाइन हुआ है, वो मैनेज हो रहा है। और इसको मैं फिर से एक बार बड़ी गंभीरता से कहता हूँ, बड़ी जवाबदारी के साथ, कि ये कोई धार्मिक अनुष्ठान आज का है ऐसा मैं नहीं मानता हूँ। ये एक इवेंट है जिसको पॉलिटिकल फेवर के लिए या राजनीतिक क्या कुछ हासिल करने के लिए इसको किया गया है। तो जो डर की भावना है वो तो आती रहेगी, लेकिन हमारा जो संविधान जिस तरह से प्रदत्त देता है, सबको सुरक्षा प्रदान करता है धर्म को और उसके उपासना को, तो मुझे लगता है कि बुद्धा कहते हैं कि एवरीथिंग is changeable, सब कुछ बदलते रहता है। तो मुझे ये थोड़ा सा क्षणिक लगता है। अ, हमारा देश बहुत बड़ा है, यहाँ सहहृदय से लोग रहते हैं, सहनिवास की जो भावना है हमारे, चाहे किसी भी धर्म के लोग रहे, एक दूसरे को तकलीफ देना नहीं चाहते हैं। तो ये क्षणिक बात है, धीरे धीरे ये डर चला जाएगा और हम नॉर्मल जैसे जीते हैं एक भारतीय टेरिटरी में, तो हो सकता है कि हम फिर से वो जीना शुरू कर देंगे।